नमस्कार दोस्तो, भारत में एक ऐसी ट्रेन है जिसमें कोई टिकट नहीं लगता है, इस ट्रेन में पिछले 73 सालों से लोग फ्री मेट सफर कर रहे हैं, इंडियन रिलिवेज चाइना के बाद एशिया का दूसरा सबसे बड़ा रिलिवेज नेटवक है, पूरी दुनिया की बाद की जाए तो भारती रिलिवेज चौथे नमबर पर आता है, इसके अलावा इंडियन रिलिवेज में 7350 गुर्स टेन हैं, जो कोल, सिमेंट, ओयल और खाने पीने की चीज़ों को एक जगे से दूसरी जगे ले जाती हैं, अगर आपने कभी इंडियन ट्रेन में यात र और सफर का मजा लीजिए, टिकट कलेक्टर के आने की कोई चिंता नहीं रहती, ये ट्रेन हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बॉर्डर पर चलती है, अगर आपको भागडा नागल बान देखने जाना है, तो आप इस ट्रेन का फ्री में आनद उठा सकते हैं, भागडा ड आपको भागडा नागल डेम के बारे में सुना भी नहीं होगा, ये चीज क्या है, किस स्टेर में पढ़ती है, आगे की यंग जनरेशन को मालूम हो कि देश का सबसे बड़ा डेम कैसे बना था, इसमें क्या-क्या दिक्केते आई थी, भागडा व्यास मैनेजमेंट कर रास्ता बनाया गया था, उस जबाने में टेक्नोलोजी ऐसी नहीं थी कि जैसी आज है, खास तो कितना भी बड़ा पहाड़ हुँ, महीं से रास्ता निकाल दिया जाता है, ये ट्रेन पिछले 73 सालों से चल रही है, पहली बार इस ट्रेन को निस सो नियन चास में चला गय हुए है, इस ट्रेन में कोई सामान बेचने वाला या फिर टिकट कलेक्टर या टिटी नहीं मिलेगा, ये ट्रेन डिजल इंजन से चलती है, और करीबन एक दिन में 75 लिटर डिजल लग जाता है, एक बार इस ट्रेन का इंजन स्टार्ट हो जाता है, तो भागरा से वापिस नंगल के और आ जाती है, इस ट्रेन का दूसरा चक्कर दोफैर को 3 बच के 5 मिनट से नंगल से शुरू होता है, और शाम को 4 बच के 20 मिनट पर भागरा से वापिस नंगल आ जाती है, नंगल से भागरा पहुचने में करीब 40 मिनट का समय लगता है, जब ये ट्रेन शुरू ह ही थी, तब इसमें 10 बगी हुआ करती थी, मगर समय के साथ साथ इसमें अब 3 कोचिज ही रह गए, इन 3 कोचिज में से भी 1 बगी टूरिस्ट और लेडिस के लिए रिजरूड है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, या कुछ जानकारी मिली है, तो इस वीडियो को ल सब्सक्राइब को करना ना भूलिए, धन्यवाद